दोस्तों, कल नाइन्थ ऑफ November का दिन आपके पास में लास्ट चांस रहने वाला है इन स्टॉक्स को परचेस करने के लिए, because इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को छह ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जो कि 10 November को Stock Split एंड Dividend देने वाले हैं। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है 361 वैम लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 535 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है 4 रुपीस का, जिसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट जो है टेंथ ऑफ November की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है ए डी एफ फूड्स लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 235 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने भी यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है 4 रुपीस का, जिसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट भी सेम डे की रहने वाली है, यानी कि टेंथ ऑफ November की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है ऑलसेक टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 689 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस करके रखा है 30 रुपीस का, जिसको देने की भी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट सेम डे की होने वाली है, यानी कि टेंथ ऑफ November की। अगर आप करंट प्राइस से इनका Dividend कंपेयर करेंगे तो काफी ज्यादा अच्छा Dividend कंपनी ने अनाउंस किया है, तो जरूर से ऑलसेक टेक्नोलॉजीज के ऊपर में नजर बना के रखिएगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Amara Raja energy and mobility limited. इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 635 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है 4.80 रुपीस का, जिसको देने की भी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट जो है सेम डे की रहने वाली है टेंथ ऑफ November की। दोबारा से एक बार याद दिला देता हूं, इनमें से आपको जिस भी स्टॉक को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको इनके अनाउंसमेंट्स का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको इन सभी स्टॉक्स को कल यानी कि नाइन्थ ऑफ November से पहले पहले परचेस कर लेना होगा, यानी कि नाइन्थ ऑफ November को भी आप परचेस कर सकते हो। कल का दिन नाइन्थ ऑफ November का दिन आपके पास में लास्ट चांस रहेगा इन स्टॉक्स को परचेस करने के लिए। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है एवेंस टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 2.36 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। जी हाँ, ये एक पेनी स्टॉक है एंड कंपनी ने यहाँ पे Stock Split अनाउंस कर दिया है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो आपका जो एक स्टॉक है वो टोटल में 5 स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। अब बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने भी स्टॉक्स हो, आपका हर एक स्टॉक यहाँ पे 5-5 स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस Stock Split को भी देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो टेंथ ऑफ November की रहने वाली है। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है केयर रेटिंग्स लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 852 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है 7 रुपीस का, जिसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट भी सेम डे की रहने वाली है, यानी कि टेंथ ऑफ November की।
अब अगर आपको इस स्टॉक को या फिर इसके अलावा और किसी भी स्टॉक को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उनके अनाउंसमेंट्स का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको इन सभी स्टॉक्स को उनकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। यानी कि कल का दिन नाइन्थ ऑफ November का दिन आपके पास में लास्ट चांस रहेगा। इनमें से जिस भी स्टॉक को आपको परचेस करना है कल के दिन में कर लेना होगा। बाकी आज के वीडियो के अंदर में इतना ही। यही छह स्टॉक्स थे जो कि टेंथ ऑफ November को stock split एंड dividend देने वाले हैं। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because FinoMedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.